हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम इस समय current affairs पे वर्क कर रहे हैं और आप लोग भी आई होप से ठीक ही होंगे और कोरोना नियमों का गाइडलाइन का पालन कर रहे होंगे। और जैसा कि हमारा पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न में देखिए क्या कह रहा है कि हाल ही में रूस और किस देश ने उत्तर कोरियाई लोगों पर संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंध लगाने के लिए अमेरिकी बोली को रोक दिया? किसने रोक दिया भैया? चीन ने रोक दिया। चीन और रूस ने फ्रांस, उसका किसका, उत्तर कोरिया का मतलब बचाव करते हुए कहा कि उत्तर कोरिया पर और अधिक प्रतिबंध नहीं लगाए जा सकते, क्योंकि वहाँ की जो आर्थिक हालात हैं वो वैसे ही वहाँ के बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। ऐसी कंडीशन में आप उत्तर कोरिया पर और अधिक प्रतिबंध नहीं लगा सकते। अच्छा, अमेरिका उत्तर कोरिया पर प्रतिबंध क्यों लगाना चाहता है? क्योंकि उत्तर कोरिया इस समय हाइपरसोनिक मिसाइलें बनाने का प्रयास कर रहा है, ठीक। परमाणु हथियार तो वो बहुत पहले बना चुका है, ठीक। अच्छा, वहाँ के जो शासक हैं उनका नाम क्या है? किम जोंग उन। उनका मानना है कि देखिए जो प्रतिबंध लगाना है लगाइए, लेकिन हमें जो हथियार बनाने हैं वो हम बना करके ही रहेंगे, ठीक। ये देखिए, आप लोगों को पता है कि चाइना के साथ में जो जिनपिंग के साथ में ये नॉर्थ कोरिया के तानाशाह हैं, और ये देखिए बाइडन के खिलाफ इन्होंने मतलब इन दोनों लोगों ने इनके प्रस्ताव को नामंजूर कर दिया। अच्छा, इसमें नामंजूर करने से क्या होता है? देखो सीधी सी बात है, हमने आप लोगों को बताया था यूएन, यूएनएससी की बात होती है, ठीक। यूएनएससी में यूनाइटेड नेशन की जो मेन संस्था है यूएनएससी, उसमें पंद्रह सदस्य होते हैं, जिसमें पाँच परमानेंट होते हैं और दस नॉन परमानेंट सदस्य होते हैं। नॉन परमानेंट सदस्यों का कार्यकाल कितने समय का होता है? दो वर्ष का होता है। और नॉन पर और जो परमानेंट सदस्य होते हैं जिनको पी फाइव कहते हैं, पी फाइव में कौन कौन से देश आते हैं? जैसे चीन, रसिया, यूके, फ्रांस और संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक। इनमें से कोई भी देश अगर कोई भी प्रस्ताव लाता है और अगर कोई भी देश अगर उसमें वीटो लगा देता है, क्योंकि वीटो पावर केवल इन्हीं पांच देशों के पास है, इसलिए इनको पी फाइव बोला जाता है, ठीक। अगर वीटो का इस्तेमाल कर दिया तो वो प्रस्ताव फेल माना जाता है। देखिए उत्तर कोरिया के पास में उसको हल्के में मत लीजिएगा, बहुत अच्छी अच्छी उसके पास मिसाइलें हैं जिनके बारे में मतलब अच्छे अच्छे देशों के पास नहीं है। ये देखिए नॉर्थ कोरिया की अगर मिसाइलों की बात करें, ये देखिए होसांग फिफ्टीन, ये लिखा हुआ है, कितने किलोमीटर की मारक क्षमता है? तेरह हज़ार किलोमीटर। और ये फोर्टीन है चौदह हज़ार, दस हज़ार चार सौ, चार हज़ार। ये देखिए मतलब कितनी दूरी दूरी की मारक क्षमता वाली मिसाइलें हैं, इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल जिनको बोलते हैं, ठीक। इसलिए इसको हल्के में तो लिया ही नहीं जा सकता है। और इसने मतलब कंटिन्यू अपनी मतलब जबकि वहाँ पे खाद्यान्न का भी संकट है, दवाइयों का संकट है, उन सारे संकटों को दूर करते हुए ये अपने परीक्षण कंटिन्यू करता जा रहा है, ठीक। अब ये देखिए एटमों की अगर बात करें तो ये देखिए। जी अब भैया ये अपने परमाणु बमों का परीक्षण करता है तो सीधे भूकंप के द्वारा वहाँ के लोगों को पता चलता है। देखिए 2006 में जब किया था तो 4.3 तीव्रता का भूकंप आया था और 2017 में जब किया तो 6.3 तीव्रता का भूकंप आया और भूकंप से उसने कहा कि देख लीजिए हमने परमाणु बम बना लिए हैं, जिसको जो सैंक्शन लगाने हो लगाइए। अच्छा दूसरे ये सैंक्शंस के अगेंस्ट में किसने किसने कोरिया का साथ दिया था? एक तो ऑस्ट्रेलिया ने, दूसरा चाइना ने, रसिया ने, साउथ कोरिया ने, ताइवान ने। इन देशों ने सैंक्शन के विरुद्ध वो किया था कि मतलब इस पर सैंक्शन लगाने की और ज़रूरत नहीं है। उसके बाद अगला प्रश्न, एलन मस्क ने न्यूरालिंक कंपनी की स्थापना कब की थी? कब की थी भैया? 2016 में की थी। 2016 में अगर चर्चा में थी तो अब क्यों चर्चा में है? अगर 2016 में स्टैब्लिश हुई थी तो अब क्यों चर्चा में है? अब चर्चा में होने का जो मेन कारण है वो यही है कि इन्होंने एक नई चिप बनाई हुई है। एक चिप के माध्यम से इंसान के दिमाग को पढ़ा जा सकता है। ये चिप का अगर आप लोग देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पे एक छोटी सी चिप है, ठीक। इसका साइज बहुत ही माइन्यूट होता है, लेकिन अगर इस पर वर्क किया जाए तो देखिए न्यूरालिंक की चिप, ये चिप इस तरीके से होगी, ये दिमाग में इस तरीके से लगी होगी और इस चिप के लग जाने के बाद ये व्यक्ति क्या सोच रहा है, किसके बारे में सोच रहा है, वो सारी चीज़ों को उसका दिमाग पढ़ा जा सकता है, ठीक। इस तरीके से चिप का देखिए जो दिमाग के अंदर ऑपरेशन करके इसको सेट कर दिया जाएगा, उसके बाद में दिमाग की सारी चीज़ों की जानकारी ली जा सकती है, ठीक। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है इस वर्ष नेताजी सुभाष चंद्र बोस की कौन सी जयंती मनाई गई? कौन सी जयंती मनाई गई? 125वीं जयंती मनाई गई। अच्छा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जो जन्म दिवस है वो किस रूप में मनाया जाता है? जन्म दिवस कब होता है? 23 जनवरी। कब होता है? 23 जनवरी को इनका जन्म दिवस मनाया जाता है। अच्छा, किस रूप में मनाया जाता है? पराक्रम दिवस के रूप में। क्या हमने बोला? 23 जनवरी पराक्रम दिवस, ठीक। ये भी आप लोगों को याद रखना है, पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाता है। अच्छा देखिए, इस समय क्या हुआ है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जब प्रतिमा लगाई गई, अभी हालांकि होलोग्राफिक प्रतिमा है, वर्चुअल प्रतिमा बाद में बन करके लगेगी, क्योंकि इनका कल तेईस दिसंबर तेईस जनवरी थी और तेईस जनवरी को जब इनका जन्मदिन था तो इस तरीके से ये देखिए ये प्रतिमा जो चमक सी रही है, ठीक। उसके बाद में रियल में क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी। अच्छा, इसके पहले यहाँ पे किसकी प्रतिमा थी? यहाँ यहाँ पर जॉर्ज पंचम की प्रतिमा जो उन्नीस सौ सड़सठ में यहाँ से हटा दी गई थी, ठीक। ये इंडिया गेट पे लगाई जाए। इंडिया गेट कहाँ है? ये देखिए, ये आपका राजपथ है और यहाँ से ये हमारी रैली झांकी जाती है और ये इस तरीके से अभी देखिए खाली पड़ा हुआ है।
और यहाँ पे प्रतिमा लगा दी जाएगी, ठीक। उन्नीस सौ अड़सठ में जॉर्ज पंचम को यहाँ से हटा दिया गया था। अच्छा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के बारे में अगर हम लोग बात करें, आप लोगों को पता होगा नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। कांग्रेस की अध्यक्षता कब की थी? उन्नीस सौ अड़तीस के हरिपुरा अधिवेशन में इन्होंने अध्यक्षता की थी। हालाँकि उन्नीस सौ उनतालीस में भी चुनाव जीत गए थे, लेकिन गांधी जी से मनमुटाव के कारण इन्होंने कांग्रेस पक्ष से इस्तीफा दे दिया था और फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। तो आप लोगों से प्रश्न पूछा जाता है कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की, ठीक। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या कह रहा है, हाल ही में कौन प्रतिष्ठित नासा कार्यक्रम पूरा करने वाली पहली भारतीय बनी है? तो कौन बनी है? जानवी दंगेती बनी है, ठीक। अब देखिए ये है जानवी दंकेती, ये नासा की पहली महिला है जानवी दंकेती। ये देखिए लिखा हुआ, Jahnavi Dangeti meets India's first who completed the prestigious NASA programme, ठीक। अच्छा, ये रहने वाली कहाँ की? ये भैया आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं, ठीक। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? ये प्रश्न कुछ कट सा गया है, तो ये भी प्रश्न हम बता दे रहे हैं। इफ्को के चेयरमैन कौन है? इफ्को के अगर चेयरमैन की बात आएगी तो कौन हो जाएगा? दिलीप संघानी इफ्को के नए चेयरमैन हैं, ठीक। ये भी आप लोगों को याद रखना है। अच्छा, इफ्को ही वो संस्था है जिसने सर्वप्रथम नैनो यूरिया का निर्माण किया था, जो एक लीटर के पैक में पूरी पचास किलो यूरिया की क्षमता वो आ जाएगी, ठीक। दुनिया में पहली नैनो यूरिया बनाने वाली कंपनी। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, किस देश ने तीर थ्री मिसाइल का सफल उड़ान परीक्षण किया? तो किसने किया भैया? इजराइल ने किया है, ठीक। देखिए इजराइल जो है अपने कारनामे करता रहता है और हम्म ये देखिए लिखा भी है, Israel completes flight test of arrow weapons system, ठीक। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहे हैं, भारत ने किस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया? तो भारत भी भैया नंबर वन लगाए हुए किसका किया है? ब्रह्मोस का किया है, क्योंकि ब्रह्मोस के एक्सपोर्ट के आर्डर आ चुके हैं। जैसे कौन का किसने किसने आर्डर किया हुआ? वियतनाम ने किया हुआ है, ठीक। मॉरिशस ने भी इसकी मांग की कि भैया हमको भी दे देना। उसके अलावा यूएई ने, इसलिए इसकी यूनिट भी और इसके उन्नत परीक्षण भी तेज़ी से किए जा रहे हैं। अच्छा, जो रसिया, ये जो ब्रह्मोस है किसके किसकी किसकी मदद से? भारत और रसिया की मदद से बनाई जा रही है। और बना कौन गया? डीआरडीओ एंड रसियाज एनपीओ ये बना रहा है, ठीक।
अच्छा, ये किस के नाम पर है? दो नदियों के नाम। भारत की कौन सी? ब्रह्मपुत्रा। और रसिया की कौन सी है? रूस की कौन सी? मास्कोवा, मास्कोवा, ठीक। इन दोनों की नदियों के नाम पर इसका नाम रखा गया। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? कौन सा भारतीय राज्य संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम मिलकर छोटे किसानों की खाद्य सुरक्षा को बढ़ावा देंगे? तो कौन सा किसान है भैया? उड़ीसा। उड़ीसा की बात आती है तो देखिए लिखा भी हुआ है कि Orissa government joins hands with U N W E P to empower support the women through S G S H G S, ठीक। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है? केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग के कार्यकाल को कितने वर्ष बढ़ाने की मंजूरी दी है? तो कितने वर्ष बढ़ाने की मंजूरी दी है? तीन वर्ष बढ़ाने की मंजूरी दी हुई है, ठीक। अच्छा, इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरानवे में, as per the provisions of N C S K act उन्नीस सौ तिरानवे, ठीक। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहे हैं? हाल ही में भारत की टेनिस स्टार ने दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बाईस के सीजन के बाद संन्यास लेने की घोषणा की। किसने की? सानिया मिर्जा ने की हुई है, ठीक। तो सानिया मिर्जा टेबल की मतलब टेनिस की स्टार खिलाड़ी हैं, ये सानिया मिर्जा हैं। क्या कह रहा है? A former double world number one, she has won six grand slam, ठीक, टाइटल्स इन हर कैरियर। और ये 2003 से खेल रही हैं, अब इन्होंने संन्यास लेने की घोषणा की है। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, किस मंत्रालय ने ओपन डेटा वीक शुरुआत करने की घोषणा की? किसने की हुई है? शहरी एवं आवास विकास मंत्रालय ने की हुई है। शहरी एवं आवास विकास मंत्री कौन है? हरदीप पुरी इसके मिनिस्टर हैं। उसके बाद में अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या कह रहा है? हाल ही में किसे एयर इंडिया का नया सीएमडी नियुक्त किया गया? किसे नियुक्त किया गया? विक्रम देव दत्त को नियुक्त किया गया। अच्छा, एयर इंडिया की बात करें तो आप लोगों को अभी पता होगा, कुछ समय पहले ही रतन टाटा, टाटा कंपनी ने मतलब इसको खरीदा हुआ था। भारत सरकार से कितने हज़ार खरीदो में खरीदा हुआ था? इसकी बिट लगी थी अठारह हज़ार करोड़ रुपए में, इसने इसको हंड्रेड परसेंट रूप इसका वो कर लिया था। और अब ये क्या हो जाएगी? The take over has not been completed yet. Thales private limited, a unit of the holding company of Dassault software, ठीक, ये इस तरीके से मतलब इसकी कंपनी हो गई। देखिए टाटा की बात करें तो टाटा का मतलब जो ये मेन फाउंडर थे अठारह सौ अड़सठ में जमशेदजी टाटा थे। इन्होंने धीरे धीरे करके बहुत सारी कंपनियां चलाई, चाहे आईटी के सेक्टर में हो, मेटल के सेक्टर में में हो, फाइनेंशियल हो, ऑटोमोबाइल हो, रिटेल हो, इंफ्रा, टेलीकॉम, सभी चीज़ों में हमारे देश में टाटा की हर एक चीज़ मिल जाती है।
उसके बाद में अगला प्रश्न क्या करें, हाल ही में भारत की कौन, भारत की पहली संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम युवा जलवायु चैंपियनशिप चैंपियन बनी, कौन बनी भैया? प्राजक्ता कोहली, ये बनी हुई कोहली, ये हैं प्राजक्ता कोहली, ठीक। क्या कह रहा है देखिए, Prajakta Koli is an Indian YouTuber and actress known by her YouTube channel Most Listen, ठीक, इसके नाम से जानी जाती हैं। इसको आप लोग सर्च करेंगे तो अब यूट्यूब पे आपको मिल जाएंगे। उसके बाद में हमने कहा था कि कुछ और भी चीज़ें हम लेकर के चलेंगे, तो जैसे भारत के प्रमुख दर्रों की बात करें तो देखिए अगर जम्मू कश्मीर की बात करें तो जम्मू कश्मीर में कौन कौन से दर्रा हैं? एक तो बुर्जिल दर्रा है, पीर पंजाल है, जोजिला है, बनिहाल है, ठीक, और कराकोरम दर्रा, ये कहाँ है? जम्मू कश्मीर में है। इसीलिए अगर यहाँ के अगर दर्रों, जम्मू कश्मीर के दर्रों की याद करने की बात करें तो हम लोग क्या लिखते हैं? पंकज बाबूजी। क्या लिखेंगे? पंकज बाबूजी, ठीक। ये भैया ट्रिक है, इसको आप लोग याद रखिएगा। पा से पीर पंजाल, का से आपका हो जाएगा कराकोरम, जा से जोजिला, बा से बुर्जिल बनिहाल दर्रा, ठीक, और बुर्जिल दर्रा, ठीक, ये आप लोगों को याद रखने हैं। अब देखो हिमाचल प्रदेश की अगर बात करें, हिमाचल प्रदेश में कौन कौन से दर्रा है? देखो नीति दर्रा, लिपुलेख दर्रा और माना दर्रा, ये कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में है। नहीं, हिमाचल प्रदेश में नहीं, ये उत्तराखंड। उत्तराखंड के दर्रे कौन कौन से? नीति दर्रा, लिपुलेख और माना दर्रा। अच्छा, हिमाचल प्रदेश में कौन कौन से दर्रे हैं? तो हिमाचल प्रदेश में बारालाचा, ये वाला सिपकिला और रोहतांग दर्रा, हिमाचल प्रदेश में तीन दर्रे हैं, ठीक। उसके बाद में अगर हम लोग नाथुला और जेपला ये दर्रे की बात करें, ये कहाँ भैया? सिक्किम में है, ठीक। राज स्टेट वाइज हमें ये भी पता होना चाहिए। अच्छा, बोमडिला दर्रा कहाँ पर है? ये भैया बोमडिला और यांगयाप दर्रा, ये आपके कहाँ पड़ते हैं? अरुणाचल प्रदेश में पड़ते हैं, ठीक। तुजू दर्रा, अगर हम लोग तुजू दर्रा की बात करें तो ये जो दर्रा है आपका मणिपुर में पड़ता है। तुजू दर्रा कहाँ पड़ता है? मणिपुर में पड़ता है। उसके बाद में अगर हम लोग देखें महाराष्ट्र में कौन कौन से दर्रे पड़ते हैं? थालघाट, भोरघाट। और केरल में कौन कौन से दर्रे? पारघाट और सेनकोट्टा दर्रा, ये आपके कहाँ है? यही है केरल में, ठीक। उसके बाद में हम लोग क्या करते हैं, ये प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान है, चलो आज के लिए इतना ही रखते हैं। और ये हमारा वीडियो कैसा रहा इसके बारे में आप लोग अपने कमेंट ज़रूर बताएं। और अगर हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Okay, thank you for watching.